Hello everyone, now class 4th, now my dear students, इससे previous वाली वीडियो में हमने exercise number 1 हमने complete करी थी, आज हम जो start करने जा रहे हैं exercise 2, जो की आपकी addition से related है, बहुत से बच्चों को additions आते हैं, बट additions की कुछ skills हैं, जिससे आप fastly कर सके हैं, थर्ड क्लास में भी जिनोंने देखा हो मेरा addition का वीडियो तो उनके तो I hope concept clear होंगे, बट फिर भी आपका addition का वीडियो थर्ड क्लास का रहे गया था, तो आप इसको दुबारा मैं आज समझा रही हूं, आप इसको देखकर समझ सकते हैं, ताकि थोड़ी quickly additions हमारी हो सकते हैं, और पूरी exercise में कुछ इस तरीके के भी आपकी tricks रहेंगी, जिससे आप easily समझ पाएं, ओके, नौ सबसे पहले observe परो, यह एक hand है, जस्ट आपके हाथ ने भी इस तरीके का hand होता है, ठीक है, इस तरीके के linings होती हैं, ठीक है न, हम यहां हर एक line के अंदर normally three blocks होते हैं, हम हर एक block को कुछ number appoint कर देते हैं, it means, यहां से मैं number appoint करना शुरू कर रही हूं, it means, देखो, सबसे चो छोटी finger है, यह वारी चीज़ को, ठीक है न, इसको मैं दे रही हूं, one, two, three, four, five, six, generally आज तक आप यही count करते हाएं, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, थम को भी ले लेते हैं हम, ठीक है, 13, 14 और 15, it means, आपका जो hand है, वो 15 तक counting कर लेता है, एक hand, ओके, तो now सबसे easy बात यह रखने है, कि इसको हम use कैसे करेंगे, इसका proper आपको use करना आना चाहिए, तो मेरी request है, आपको कोई भी immediate पूछ ले कि यहाँ कौन सा number है, कौन सा number आएगा, 8, ठीक है न, यह वाली finger है न, 8, अगर मैं यहाँ पूछ हूँ, यहाँ कौन सा आएगा, 11, तो यह जस्ट आपको याद हो जाना चाहिए, यहाँ थम पर first पर कौन सा आएगा, 13, तो यह quickly अगर आपको याद है, तो बहुत ज़्यादा fastly आप addition कर पाएंगे, तो पहले तो आप यह याद कर दीजिएगा, अब इसका करना कैसे है, addition देखिए, आपके एक addition का example ले लेते हूँ, मैं 3, 4, 5, 7, 1, 2, 3, 2, कोई भी एक number ले लेते हैं, अब हमें यहाँ कहा है, addition करने के लिए, तो सबसे पहली बात उपर वाला number observe कीजिए, कितना दे रखा है, 7, अब उसम कितना प्लस करने को कहा है, 2, तो हम counting किसके बाद से start करेंगे, 7 के बाद से, और कहा तक count करनी है, only 2 numbers, 2 कहा होता है, यहाँ पर, 7 से start करनी, तो 7 के बाद कितना हुआ, 8 और 9, easy, कितना दे रखा था, वापस बोल रही हूँ, 7, 7 में कितने add करने, 2 numbers, तो 2 यहाँ होता है, 8 और 9, हो गया addition, अब देखते हैं, 5 में कितना प्लस करना है, 3, 3 कहां तक होता है, यहां तक, और किसके बाद से count करना है, 5 के बाद से, 6, 7, 8, now write, 8, 4 में कितना प्लस करना है, 2, तो 4 के बाद से ही counting लेंगे, कितने number तक, 2 number तक, 5 and 6, 3 number तक, 3 में कितना प्लस करना है, 1, तो 3 में, 1 एक और कर दो, 3 के बाद की counting बोल दो, 4, easily, बहुत से बच्चे क्या counting करते हैं, just like इसी का एक example लेती हूँ, 4 और 2 का, सबसे पहले तो देखेंगे, 4 यहां होता है, 2 यहां होता है, अब वापस counting करने आएंगे, इतनी लंबी और प्रॉसेस से कर रहे हैं, तो प्लीज अपनी प्रॉसेस को अपडेट कीजिए, एक और पॉस्चन दे लेते हैं हम, चीक है, 7, 5, 4, 3, 1, 4, 4, 6, चीक है, अब मैं यह फिंगर में करके बता रही हूँ, 3 में कितना प्लस करना है, 6, अब आपको याद हो चुका है, 6 नमबर यहीं आता है न, तो 3 के बाद count करेंगे, किस के बाद, 3 के बाद, 4, 5, 6, 7, 8, 9, now my answer is, 9, 4 में कितना प्लस करना है, 4, तो पहले यह 4 देखो आएगा, कहां पर, यहां पर, और किस के बाद से counting करनी है, 4 के 8, अब 5 में कितना प्लस करना है, 4, 4 अगें यहीं होता है, 5 के बाद से counting करनी है, 6, 7, 8, 9, now my answer is, 9, और 7 में, 1 ही 8 करना है, तो 8, ओके, easy, I hope, अब आप यह addition कर सकते हैं, ओके, यहां पर, 2.1 का में कोई भी bookish question नहीं करवाऊंगी, आपको सारे question self ही करने हैं, क्योंकि लिमिटेड ही है, आप चाहें तो उसको book में भी कर सकते हैं, but question number second जो है, वो तो आपको copy में ही करना होगा, चिके, अब जो आपको इसी से related, एक question आता है, arrange the number and do addition, मतलब हमको numbering को arrange करना हैं, और उसके बाद addition करना हैं, ओके, okay, मैंने यहाँ एक number लिख दिये हैं, इनको arrange करना हैं, और साथ में इनका addition लिखना है, तो देखो बेटा, सबसे पहले first वाला number तो मैं आपका as it is लिख रही हूँ, okay, जो यह वाला number था, मैंने इसको as it is लिख दिया, अब देखना, यह जो दूसरे number से, इनका जो लिखने का order रहेगा, वो कुछ इस तरीके से रहता है, बैक से, now सबसे पहले मुझे लिखना है, two, फिर है one, फिर three, three और six, again इसको भी reverse order में चलाएंगे, three, zero, zero, और two, बहुत से बच्चे बहुत silly mistakes करते हैं, वो यहाँ से लिखना start करते हैं, इसके नीचे से, जो के wrong है, लिखने का तरीका हमेशा यहीं से होगा, मतलब once वाली place से, place value याद है न, यह once की place value होती है, हमेशा addition और subtraction के case में, हमें once position से ही number लिखना start करना है, now four और two कितना होगा, चलो अब step by step चलते, four के बाद से हमें count करना है, पहला number क्या है, two, two यहाँ होता है, five और six, remember रखेंगे, six में कितना plus करना है, three, three यहाँ होता है, और last addition क्या आया था, six, seven, eight, nine, now my answer is, nine, अब seven में कितना plus करना है, one, तो seven में one plus करते हैं, तो कितना होता है, eight, zero का कोई effect नहीं होता, five में कितना plus करना है, three, three कहां होता है, यहाँ, तो five के बाद से count करो, six, seven, eight, अब इन तीनों का addition करना है, three में कितना add करना है, three, तो four, five, six, six के बाद कितना करना है, two, और करना है, two, यहाँ होगा, seven और eight, two में कितना plus करना है, six, six यहाँ होता है, three, two के बाद से count करेंगे, three, four, five, six, seven, eight, और one का one, now my answer, okay बेटा, I hope आप इस तरीके के arrange वाले addition भी कर पाएंगे, और जो आपको दे रखे हैं, मैं एक बार आपको book show कर देती हूँ, ताकि आपको करने में easy रहे, देखे, एक तो आपको यह addition के हैं, बेटार है, अगर आप copy में करते हैं, तो अच्छी बात है, नहीं तो आप book में भी कर सकते हैं, बट जो question number second है, arrange वाला यह तो आपको copy में ही करना है, ओके, I hope अब आप exercise 2.1 अच्छे से कर पाएंगे, फिर भी अगर आपकी कोई query रहती है, तो आप मुझसे whatsapp पर consult कर सकते हैं, ओके, now thank you very much.